हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपको पोहा बनाने का एक ऐसा तरीका बताऊँगी, अगर आप इस तरीके से पोहा बनाएँगे तो पोहा बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा और एकदम हेल्दी पोहा बनेगा। ये पोहा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, क्योंकि मैंने इसमें एक ऐसी चीज़ डाली है जिसको डालने से पोहा बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो पोहा बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने लिया है ये पोहा। आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना है आप इतना ले सकते हैं। तो ये मैं तीन लोगों के लिए बना रही हूँ। तो देखिएगा फ्रेंड्स, इतना मैंने ये लिया है। तो पोहा आपको मीडियम साइज़ का लेना है, ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है, ना ज़्यादा छोटा लेना है। तो पोहा बनाते समय हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी ये मैं आपको बताऊंगी। तो ये मैंने लिए हैं करी पत्ते और दो टमाटर को मैंने बारीक काट लिया है। ये मैंने एक प्याज को भी बारीक काट लिया है। प्याज चाहे तो आप इसमें दो भी डाल सकते हैं। और ये मैंने ली है कच्ची मूंगफली की गिरी। पोहे में ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं और अगर आप पोहे को थोड़ा सा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो मैंने इसमें मखाने भी ले लिए हैं। अगर आपके पास मखाना नहीं है तो आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें आप करी पत्ते ज़रूर डालें, क्योंकि पोहे में अगर हम करी पत्ते डालेंगे तो पोहा बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, क्योंकि जो करी पत्ते की खुशबू होती है हमारे पोहे में बहुत ही टेस्टी बनाती है पोहे को। तो फ्रेंड्स, तो ये जो हमने पोहा लिया है ना, इसमें हमें पानी डाल करके जैसे कि हम चावल धोते हैं ऐसे हमें इसको धो लेना है। और इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आपको इसको पानी में भिगो करके नहीं रखना है। इसमें जैसे ही पानी डाला है तुरंत इसका पानी हमें निकाल देना है। तो देखिएगा कि जो पोहे में से हमने पानी निकाला है ये काफ़ी गंदा सा पानी निकलता है। सारा पानी हमने इसका निकाल लिया है। तो इसी तरह से आपको पोहे में पानी डाल करके तुरंत इसका पानी निकाल देना है। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। गैस पर मैंने एक कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने थोड़ा सा देसी घी डाला है, क्योंकि हम हेल्दी पोहा बना रहे हैं। इसको खाने से हमें कोई भी नुकसान नहीं होगा और ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। आप चाहे तो इसको वेट लॉस जर्नी में भी खा सकते हैं, क्योंकि ये आपके वेट को भी कम करेगा। तो जैसे ही घी मेल्ट हो जाता है तो सबसे पहले हम इसमें मूंगफली की गिरी को अच्छे से भून लेंगे। तो इसको ऐसे चलाते रहें। जब हमारी ये गिरी भुननी शुरू हो जाती है तो भुन जाती है तो ये चटकने लगती है। तो इनकी ये पहचान होती है, जब मूंगफली की गिरी अच्छे से भुन जाए तो बीच में से आप देखेंगे कि इसमें सारी ये गिरी क्रैक हो जाती हैं। तो थोड़ी देर बाद ही अच्छे से भुन गई हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं।
तो ये मैंने सारी मूंगफली की गिरी इसमें से निकाल ली है। और अब हम इसमें मखाने डालेंगे। मखाने को भी अच्छे से हम इसमें डाल करके भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, जो ये मखाना होता है, मखाने में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है और हमारे शरीर में जोड़ों में दर्द रहता है, जैसे घुटने में, कमर में, इसे भी दूर करता है। तो फ्रेंड्स, आप अप, अपनी डाइट में मखाने को ज़रूर ऐड करें, क्योंकि मखाना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो मैंने मखाने को भी अच्छे से भून लिया है और अब हम इसमें एक चम्मच सरसों के दाने डालेंगे, क्योंकि जो ये पोहा होता है, सरसों के दाने इसमें हम डालते हैं, बेहद स्वादिष्ट बनता है। और अब मैंने इसमें करी पत्ते भी डाल दिए हैं। करी पत्तों को डालकर ऐसे थोड़ी देर हम अच्छे से भून लेंगे। तो जैसे ही हम करी पत्ते इसमें डालते हैं तो बहुत तेज़ आवाज़ आती है चटकने की। और ये मैंने तीन चार हरी मिर्च को बीच में से काट करके ले लिया है। तो इस तरह से इन्हों लंबाई में बीच में से ऐसे काट करके लेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही कम घी तेल में हम इसको बनाएंगे, ज़्यादा बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनाया है मैंने ये। और अब मैं इसमें टमाटर डाल देती हूँ। टमाटर को डाल करके अच्छे से भून लेंगे। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। बिल्कुल सिंपल से हम इसमें मसाले डालेंगे, कुछ ज़्यादा हमें नहीं डालने हैं। तो बिना तेल के, बिना घी के, बहुत ही कम घी में हमने ये बनाया है फ्रेंड्स। एक चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है और टेस्ट के अकॉर्डिंग एक चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने इसमें नमक डाला है। ये मैंने थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डाला है। और फ्रेंड्स, एक चम्मच मैंने इसमें चीनी डाली है, क्योंकि पोहे में अगर हम थोड़ी सी चीनी डाल देते हैं तो पोहे में एक जो खट्टा मीठा टेस्ट आता है बहुत ही अच्छा लगता है। और इधर देखिए हमारा पोहा बिल्कुल एकदम खिला खिला हो गया है। तो ये ट्रिक आप ज़रूर अपनाएं, पोहे में पानी डालें और तुरंत ही उसका पानी निकाल दें, तो इससे हमारा पोहा बिल्कुल एकदम खिला खिला बनेगा। और अब हम इसको डाल देते हैं इसमें और मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, आप जब भी पोहा बनाएँ तो पोहे में यही ट्रिक ज़रूर अपनाएँ, क्योंकि इस तरह से पोहा ये बिल्कुल भी चिपकता नहीं है और एकदम खिला खिला पोहा हमारा बनके तैयार हो जाता है, जो बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसमें थोड़ी सी आप चीनी ज़रूर डालें, क्योंकि चीनी डालने से जो इसमें खट्टा मीठा टेस्ट आता है वो पोहे को बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनाता है। तो आप मेरे तरीके से एक बार पोहा बना करके ज़रूर देखें, बहुत ही टेस्टी बनेगा। और अब मैंने इसमें मूंगफली की गिरी डाल दी है और ये मखाने भी डाल दिए हैं। डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे और ये लीजिए आपका बहुत ही स्वादिष्ट पोहा बनके तैयार है। इसे गर्मा गर्म आप सर्व कीजिएगा और इसके साथ आप दही भी ले सकते हैं, छाछ भी ले सकते हैं, चाय के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं आप इसको, जो मर्ज़ी चाहे इसके साथ उसी से आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो चलिए इसे हम सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये पोहा बनाने की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और एक बार इस तरह से पोहा बना करके ज़रूर देखना, बहुत ही टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स। आप हर बार यही तरीका अपनाएंगे क्योंकि इस तरीके से पोहा बेहद स्वादिष्ट बनता है। जो पोहे में हम चीनी एक चम्मच चीनी ज़रूर डालना है फ्रेंड्स। अगर आप ऐसे डाल करके बनाएंगे तो पोहा बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। एक बार किसी को बना करके खिलाएंगे तो तारीफ़ करता नहीं थकेगा, क्योंकि ये पोहा बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अब मिलती हूँ अगली नई वीडियो में, तब तक के।